आज हम लोग क्लास एट का फिजिक्स का सबसे पहला चप्टर देखने वाले हैं जिसका नाम है फोर्स बैसे तो है काफी छोटा चप्टर लेकिन इसमें भी बहुत कुछ देखना हम दो काफी इंट्रेस्टिंग चप्टर है और काफी मज़दार रूप से पढ़ेंगे सबसे पहले हैं सबसे पहले सबसे पहले सबसे परना होता है जैसे में एससे देखो यहां तक कि जिस मुवाईल से तुटिक्स के वज़ए से मतलब कि फिजिक्स इजे पार्ट ऑफ साइंस यह इस ब्रांच ऑफ साइंस विज डिल्स टेखनो लोजी टेक्नोलोजी के साथ डील करने वाला जो है इतना काफी है अब हम लोग फोर्स में क्या-क्या टॉपिक है सबसे पहले सकते हैं तो चलिए सबसे पहले इतने देफिनिसन देखते हैं क्लास सेविन में फाइब में शायद फोर्स का डेफिनिसन बच्चा वाला पढ़ा जाता है एप फोर्स जीजे पूस और पुल और आज की डेट में भी बहुत लोग को यह नहीं पता है कि पूस क्या होता है दुकान के बाहर पूस लिखाया तो मतलब नए जवाने के साथ बाकी बच्चों सगर आगे निकलना है तो हम लोग को डेफिनिसन में थोड़ा आडवांस टेक्नलोजी का पढ़ना परेगा और फोर्स के बारे में निटेल में जानना परेगा तो पूस और पूल इस कॉल फोर्स यह तो एक डेफिनिसन है यह त अगरे स्टैंडर्ड डेफिनिसन का बात करें तो फोर्स वहां भी होता है जह हम लोग ना पूस कर रहे हो और पूल कर रहे हो अब सब्सक्राइब जो बच्चला डेफिनिसन है वह क्या कह रहा है पूस और पूल इसकॉल फोर्स यानि कि जहां धखेल रहे है यहां खीच र लागा रहे थे अब हम केज़ को खीच रहे हैं आप सपोर्ट एड कुछ भारी चीज को खीच रहे हैं देशाव-200 किलो का है अब खीचा नहीं रहा है तो क्या हम फोर्स नहीं लगा रहे थे लगा तो विल्कुल रहे थे इनरजी तो वेस्ट हो रहा था चार घंटा के बाद पूँख भी लग जाएगा अगर हम लगता हैं धकेलते रहें तो लेकिन फोर्स का डेफ्निशन के हिसाब से चले पूश और पूल तो तो वो डेफ्निशन गलत हो जाएगा ना तो इसी लिए हम लोग नया डेफ्निशन बनाएं कि अगर मेरा इंटेंशन है किसी भी चीज को खीचने का या किसी भी चीज़ को उस पोजिशन से हिलाने का अगर इंटेंशन है और उस इंटेंशन के तहट अगर हम कोई काम कर रहे हैं तो इसका मतलब हम फोर्स लगा रहे हैं यानि कि if we tend to move object then external affairs is applied और जो external affairs अप्लाई किया गया था वही फोर्स था क्या समझा कुछ नहीं समझा फिर से सुझा क्या हुआ कि अगर मेरा इंटेंशन है कि इसको ठाकिलने का इसको ठाकिलने का इंटेंशन है कि इसको ठाकिलने का इंटेंशन अगर मेरा इंटेंशन है और उस पर कुछ external affairs हम लगा रहे हैं उसके लिए तो जो लगा रहे थे वही फोर्स था यह लिखादेंगे यह यह एक मिनट बस मिटा ले इसको इसको में ने लिख दिया है वो तो बहुत पहले पहले से पता होगा है और जो मैंने अभी बताया था इस चाहते हैं तो उसको करने के लिए कुछ लगाएंगी तो जो लगा रहे हैं वही फोर्स लगा रहे हैं यह डेफिकिस्टन इसको कहीं भी लिखोगे तो बढ़ियां बार्स मिलेगा ठीक है अब आगे नेक्स्ट टॉपिक को हम लोग अब इसको मिटा करके उसको देखते है मतलब कि प्रभाव क्या पर रहा है जैसे कि दूस्ट प्रभाव क्या परता है यह बच्चों के उपर नहीं जेनरल क्या प्रभाव है उसके बारे में रहते हैं अब फोर्स को लगा करके हम लोग क्या कर सकते हैं हम चाहें तो इसको फोर्स को लगा करके सबसे ऐसे उब से इंपॉर्टिंट फोर्स लगा करके हम लोग किसी भी चीज को धाकेल सकते हैं तो ब्रखेल सकते गृत्त हैं अब सबसे पहला इफक्ट है कि applying force यानि कि force apply करके applying force we can push और pull यानि कि धाकेल भी सकते और खीच भी सकते हैं यानि कि कोई भी object को हम धाकेल भी सकते हैं खीच भी सकते हैं अगर इसको ही अगर कोई कहे कि ज्यादा लंबा point में लिखना है तो इसको दो point में split कर लेंगे मतलब सबसे पहले आप लाइंग फोर्स वी केल पूस एनि अबजेक्ट लिखेंगे और सेक्ड लाइन में लिखेंगे हो गया है एक ही सेंटेस का दो सेंटेस तो यह तो डिपेंटर था अगर दिन काटने वाली बात हुई या अंसर लंबा खिचने की बात हुई तो बिलकुल लिखेंगे दो लेकिन अकर सिर्फ समझना है और सौर्ट में हम लोग जैसे लिख सके अगर उसका बात करेंगे तो यह दोनों एक पॉइंट पर लिखेंगे दूसरा कोई चल रहा है नबबे किलो मीटर पर आवर से हलाकि साइकल तो इतना जाएगा नहीं और बाइक किसी के हाँ से जल्दी का तो क्या लगा बनकृत सब्सक्रों है तो क्या लगाए उसको रहा तो हम पहला तो में हम उसको फोर्षना के रोक ही तो चलो पहले इसको लिख लिए तो यानि कि पोर्षस लगा यह वह किन शाप है तीसरा पॉइंट अब हम रोके नहीं है पहले सब्सक्राइब आदमी साइकल चला रहा था साइकल चोड़ा बाइक कोई आदमी जो है वह बाइक को बहुत देज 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 पर आवर कर लो इस स्पीड तो खेर अभी एट में पर नहीं पर ना है लेकिन समझने कि लिए तो देखा होगा तो इनसान जो है कितना किलोमेटर पर आवर सला रहा ही कि सब्सक्राइब या कुछ इससे दो क्या करेंगे कि नहीं चाहते हैं उसको ऐसे अंट उसको क्या करेंगे या लगा करके हम लोगे स्पीड को ऒढ़ा भी सकते हैं और मیकлек भरिया क्या दो इससे दिर को अलग बात किलाए बहले किया है वो इसले नहीं अब सब चला रहा है बहुत स्लो तो फिर फोर्स लगाया तो पैडल पर जब फोर्स लगाया तो क्या करने के लगाया इस पीड बढ़ाने के लिए लगाया तो फोर्स के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं इस स्पीड को कम जाला कर सकते हैं तो हम लोग क्या लिखे है अब लाइंग फोर्स में चेंज दा स्पीड ऑफ मुविंग अबजेक्ट नेक्स और क्या कर सकते हैं फोर्स लागे हम लोग यह तीन में काम है अब यह दो और बचा हुआ है बुक में रीचे एसे लखना हो तो क्या क्रोड पॉइंट लिखना लेकिन तीन में काम का हो गया 14 सोछी चल रहा था सीबहा था हम फॉर्स लाग अधिये हैं जैसे काम हो यह जासे रखा सकते हैं कि नहीं बदल सकते हैं बिल्कुल बदल सकते हैं तो चौथा पॉइंट क्या लिखाएगा चौथा पॉइंट लिखाएगा अपलाइंग फॉर्स त्यूंट आप लाकेक्षा देश्चा और यानि कि कोई भी अब्जेक्ट अगर नॉट्स चैनला था तो उसको इसट रॉभा सकते वेस्ट आ सकते हैं शुक्त अक्या लगा कर लगा कर दिया नहीं है चाहरो अलग है अब जैसे कि हम क्या बुरिफें? हमको मरकर उठाना, हमको घरी उठाना, हमको यह माईक उठाना है, तो तीनों में उठाना common हो गया, तो यह तीनों को घरानों कर एक में लिखना होगा, तो सिर्फ उठाना लिखेंगे, वैसे ही, यह चारोandQuint में अब पांजमा पॉक्ट का नोल्मल लगा के लगा कर गोल भी बना सकते हैं सब्सक्तार कि डिग्ट कौह बता हो वो समझ के है लोग सेंबर सकते हैं लेकिन यह 4 point में मिलता है तो यह अलग से पॉइंट है तो इसको अलग से लिखे हैं पांचमा पॉइंट है अप्लाइंग फोर्स कि वीकें चेंज दर से पॉप्ट चलिए यह आपका पांच पॉइंट हो गया इफेक्ट का बस यह पांच पॉइंट है पहला किसे विखीज को टर जैपके लिया की सकते हैं कि दूसुरा किसे भी चीज को रोक सकते हैं घृत किसी भी चीज का सबस्कें टा जोगुड चीज का अब हम लोग mettre टीज को पिक है इसको मिद आते हैं तो फिरिश्य को शूरू हुआ हाथ के टार्ट हेडें है एक्सप्लोरेंग फोर्सी और फोर्सेत और फोर्सेव है जो अब इस्प्लोरिंग होता है मतलु एक्सप्लोर करना मद्किश करना पहचान है अगर इसका मतलब फूर्स यह बस इतना ही आसा लग रहा है कि बस इतना ही था क्या हाँ बिल्कुल इतना ही था बस इतना ही परना था exploring forces पहचानना है कि पूस है या पूल है अगर पूस है तो ठाकेल रहे हैं पूल है फिच रहे हैं हो गया exploring forces पूल पहचानना रिकोगनाईज करना नेक्स्ट है forces due to interaction अब interaction का मतलब अब इस बात को प्रूफ करने के लिए स्टेटमेंट देते हैं ठीक अब सपोस्ट एट फोर्स लगाना है तो कहां लगाओगे कोई अर्जेक्ट पहीं लगाओगे ना कि बीना फॉर्स हुआ ही नहीं हम तो वह से जब काम करना दूसमें कुछ करना है तभी फोर्स होगा अब ऐसे सोच रहे हैं हम खरे हो कि कोई करना पड़ेगा कुछ तो करने के लिए क्या करना पड़ेगा तो जैसे हम बटन को दबाएं तो मेरे उंगली और बटन के बीच में टच हुआ या नहीं हुआ तो टश हुआ तो दोनों इंट्रेक्ट हुए या नहीं हुआ दोनों आप अपसे मिला या नहीं मिला तो अच्छा तुम ही बताओ बीना मिला यह फोर्स कहां लगा सकते हैं कुछ जगह है वैसे कि लगा सकते हैं लेकिन उसमें भी लॉजिक है अब जैसे दो मैगनेट बीन इंट्रेक्शन है वह दूर से ही खिशने वह यह अलग बात है लेकिन दो अब्जेक्ट तो चाहिए नकम से कव दो अब्जेक्ट चाहिए ही चाहिए जैसे पीट्सपि भी किसी चीज को ऊपर से खिच ले का है अब इज्डे से घुजर रहा है तो क्यूं जामीन पर तो दो ये चाहिए ज इंट्रेक्शन आपस में forces are due to interaction का मतलब की 2 object आएगा आपस में मिलेगा या आपस में नहीं मिलेगा लेकिन 2-5 होना चाहिए तो नों कम चीह अगर आसा है तभी फोर्स लगेभा अगर नहीं तो नहीं नहीं लगेगा देखन वहीं लग जा—— तो इठ्रेक्षां हो रहा था first ट्वी को वहीं लगेगा अब तो समझ गया होंगे इसमें हम लोग की कि रिखेगी और आई में पाइन के एंड़ करना है है yes it is true force is applied only when there is interaction between two objects it is not the interaction between two objects it got 4 topicsếnbar we do what next we do four topics can be heard झाल झाल